हिंदी दर्शन में आपका स्वागत है। आज से हम एक नई पुस्तक का प्रारंभ करने जा रहे हैं। पुस्तक का नाम है हिंदी साहित्य का, हिंदी साहित्य का सरल इतिहास। और यह पुस्तक है डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी। इस पुस्तक को हम परीक्षा की दृष्टि से पढ़ेंगे, कहाँ कहाँ से कौन कौन से प्रश्न बनते हैं उनको पढ़ेंगे। इससे पहले हम ग्यारहवीं बारहवीं कक्षा में चलने वाली जो पुस्तक है हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास, उसको कंप्लीट कर चुके हैं, उसका अध्ययन हम कर चुके हैं। अगर आप अपना बेस तैयार करना चाहते हैं तो पहले उस पुस्तक का अध्ययन कीजिए, उस पुस्तक को पढ़िए। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम इस पुस्तक में प्रारंभ में लेखक परिचय दिया हुआ है, डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी जी से संबंधित बातें दी हुई हैं, उनको पढ़ते हैं। डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी हिंदी भाषा और साहित्य के प्राध्यापक और आलोचक के रूप में ख्यात है। विश्वनाथ त्रिपाठी किस रूप में ख्याति प्राप्त हुए हैं? तो एक प्राध्यापक और आलोचक के रूप में आप आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के शिष्यों में से एक है। विश्वनाथ त्रिपाठी जी किसके शिष्य रहे हैं? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी, जिनका हम इतिहास पढ़ते हैं, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास। आपकी कृतियों में प्रारंभिक अवधि, इनकी प्रमुख कृतियां हैं प्रारंभिक अवधि, हिंदी आलोचना, लोकवादी तुलसीदास, मीरा का काव्य, कुछ कहानियाँ, कुछ विचार आदि प्रमुख इनकी पुस्तकें हैं। आपने आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के साथ अब्दुल रहमान या अदहमान के अपभ्रंश काव्य संदेश रासक का संपादन कार्य किया है। किसके साथ मिलकर ये संपादन कार्य किया है इन्होंने? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के साथ रहकर, क्योंकि ये इनके शिष्य रहे हैं। आपकी अन्य संपादित पुस्तकों में कविताएं उन्नीस सौ तिरसठ अजीत कुमार के साथ किया है। अन्य जो संपादन कार्य इन्होंने किया है वह अजीत कुमार के साथ मिलकर के कविताएं उन्नीस सौ तिरसठ, कविताएं उन्नीस सौ चौंसठ अजीत कुमार के साथ ही, कविताएं उन्नीस सौ पैंसठ भी अजीत कुमार के साथ ही, और हिंदी के प्रहरी रामविलास शर्मा अरुण प्रकाश के साथ मिलकर काफ़ी संपादन कार्य से ये जुड़े रहे हैं। अभी हाल ही में प्रकाशित आपका स्मृति आख्यान नंगा तलाई का गांव काफ़ी चर्चा में रहा है। स्मृति आख्यान है नंगा तलाई का गांव, काफ़ी चर्चित हुआ है। आप गोकुल चंद्र शुक्ल आलोचना पुरस्कार, डॉक्टर रामविलास शर्मा सम्मान और सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार यानी साहित्य सम्मान से भी सम्मानित हो चुके हैं। यह विश्वनाथ त्रिपाठी जी का लेखक परिचय है जो हमने जाना।
अब हम इस पुस्तक में विषय क्रम दिया हुआ है, हम किस प्रकार से इस पुस्तक का अध्ययन करेंगे वो देखते हैं। सबसे पहले हम इसके विषय प्रवेश में हिंदी भाषा से संबंधित कुछ चीज़ें जानेंगे। उसके बाद में आदिकाल का अध्ययन करेंगे। आदिकाल में सामाजिक स्थिति जानेंगे, आदिकाल की सिद्ध कवि पढ़ेंगे, नाथ कवि, जैन मतावलंबी कवि, वीरगाथा काव्य, वीरगाथा काल के अन्य कवि और सामान्य विशेषताएं। ये सभी चीज़ें हम इस पुस्तक में आदिकाल जब पढ़ेंगे उस समय अध्ययन करेंगे। आदिकाल में भक्तिकाल जब हम पढ़ेंगे तो भक्तिकाल में भक्तिकाल के उदय का सामाजिक आधार, भक्ति की धाराएं, विभिन्न संप्रदाय, सूफी साधना, अन्य मत, भक्ति साहित्य के रूपात्मक स्रोत, निर्गुण काव्य, ज्ञानाश्रय शाखा, प्रेमाश्रय शाखा या सूफी काव्य धारा, निर्गुण काव्य की सामान्य विशेषताएं हम देखेंगे। राम भक्ति धारा को पढ़ेंगे, कृष्ण भक्ति धारा को पढ़ेंगे, अन्य कृष्ण भक्त कवि पढ़ेंगे, कृष्ण भक्ति काव्य की विशेषताएं पढ़ेंगे और हिंदी भक्ति काव्य की विशेषताएं पढ़ेंगे। ये सब हम इस पुस्तक के भक्ति काल का जो पाठ है उसमें देखेंगे। इसके पश्चात हम रीतिकाल को देखेंगे। रीतिकाल में सामान्य परिचय, रीतिकाल के प्रमुख कवियों का परिचय, रीति सिद्ध कवि, रीति मुक्त कवि और रीतिकाल की सामान्य विशेषताएं पढ़ेंगे। इसके साथ ही साथ रीतिकाल के आधुनिक अवशेष भी हम इस पुस्तक में जानेंगे। आधुनिक काल जब हम पढ़ेंगे उसमें आधुनिक काल की पूर्वाभास की जो भूमिका है उसको देखेंगे कि आधुनिक काल आने से पहले कैसे आभास हुआ कि आधुनिक काल आने वाला है। उसके पश्चात खड़ी बोली गद्य का विकास देखेंगे, भारतेंदु युग का साहित्य देखेंगे, भारतेंदु युग के प्रमुख रचनाकार, भारतेंदु युगीन चेतना का विकास, द्विवेदी युग, गांधी युग का साहित्य, यथार्थ और स्वप्न की अभिव्यक्ति, प्रमुख आलोचक, छायावाद, राष्ट्रीय स्वाधीनता एवं शक्ति का काव्य, छायावादोत्तर काव्य और प्रगतिशील काव्य, इन सब का अध्ययन हम आधुनिक काल के दौरान करेंगे इस पुस्तक में। इसमें फिर जो पांचवा भाग है वो है स्वतंत्रोत्तर हिंदी साहित्य, जिसमें हम इसका सामान्य परिचय देखेंगे कि स्वतंत्रता के बाद में जो हमारा हिंदी साहित्य है वह किस तरह से लिखा जाने लगा और क्या बदलाव आए। भूमंडलीकरण, दलित चेतना, नारी चेतना, उत्तर आधुनिकता, इतिहास का अंत और प्रगतिशील काव्यधारा, इन सभी विषयों को हम स्वतंत्रोत्तर हिंदी साहित्य में पढ़ेंगे। अब हम बात करते हैं विषय प्रवेश से संबंधित कुछ बातें। इस पुस्तक को प्रारंभ करने से पहले इस पुस्तक का जो पहला भाग है आदिकाल, उसको प्रारंभ करने से पहले हम विषय प्रवेश से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें जानेंगे। तो आइए देखते हैं।
हिंदी शब्द का प्रयोग हम विविध अर्थों में करते हैं, अर्थात हिंदी शब्द का प्रयोग हम कई अर्थों में करते हैं। उसमें से एक अर्थ है हम भाषा के रूप में हिंदी शब्द का प्रयोग करते हैं। सुविदित है कि हिंदी भारत की राजभाषा है। राज शब्द का प्रयोग भाषा के लिए बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि भारत की कोई भाषा प्रजा भाषा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि भारत की कोई भी भाषा प्रजा भाषा नहीं है। राजभाषा का अर्थ केवल केंद्र की सरकारी भाषा है। राजभाषा अर्थात वह भाषा जो सरकारी कामकाज में प्रयोग में आ रही है। हिंदी भारत की संपर्क भाषा है। इसका अर्थ यह है कि केंद्रीय सरकार और राज्य सरकारों के बीच संपर्क की भाषा है और हिंदी भाषा के संपर्क भाषा होने की बात यहाँ की जा रही है। हिंदी मूलतः हिंदी भाषी क्षेत्र, अब देखिए हिंदी भाषी क्षेत्र कौन कौन से हैं? हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, उत्तरांचल, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की राज्य भाषा है। ये हिंदी भाषी प्रदेश हैं जिनका हमें नाम याद रखना है। इन क्षेत्रों की अपनी अपनी बोलियां भी हैं, अर्थात इनकी जो भाषा है वह हिंदी है और इनकी अपनी अपनी क्षेत्रीय बोलियां भी हैं। आदिवासियों की बोलियां तो अपना स्वतंत्र अस्तित्व रखती ही हैं। हिंदी क्षेत्र की प्रमुख बोलियां कौन कौन सी हैं उनको देखते हैं। कुमायूनी, गढ़वाली, हिमाचली, हरियाणवी, खड़ी बोली, ब्रजभाषा, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी और भोजपुरी। इन बोलियों की अनेक उपबोलियां भी हैं। ये बोलियां तो हैं, इनकी अनेक उपबोलियां भी हैं। कहा जाता है कि दस कोस पर भाषा बदल जाती है। प्रश्न यह है कि इस बहुबोली समूह को हम हिंदी क्यों कहते हैं? दूसरे शब्दों में हम इन्हें हिंदी के अंतर्गत क्यों मानते हैं? अर्थात क्या कारण है कि इन बोलियों और उपबोलियों को ही हम हिंदी भाषा के अंतर्गत रखते हैं, शामिल करते हैं, क्या कारण है वो देखिए आगे। ऐसा इसलिए कि इनका व्याकरणिक रूप थोड़ी बहुत भिन्नता के बावजूद समान है, अर्थात थोड़ी बहुत भिन्नता जरूर है लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ये एक दूसरे से समानता रखती हुई प्रतीत होती है। इनकी शब्दावली भी अधिकांशतः समान है। इन बोलियों और उपबोलियों का व्यवहार करने वाले एक दूसरे की बोली समझ लेते हैं। कैसे? ब्रजभाषा जानने वाला ढूंढाड़ी भाषा के कुछ शब्द भी समझ लेता है और मारवाड़ी जानने वाला भी ढूंढाड़ी के कुछ शब्द समझ लेता है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इनमें परंपरा से केंद्रोन्मुख भाषा से, भाषा में साहित्य रचा जाता रहा है। इस क्षेत्र में ब्रजी और अवधी दो प्रमुख विख्यात साहित्यिक भाषाएँ रही हैं। विख्यात कौन कौन सी रही हैं? ब्रज भाषा और अवधी भाषा की बात यहाँ हो रही है, जिसमें विश्व स्तरीय समृद्ध साहित्य रचा गया है। अर्थात ब्रज भाषा और अवधी भाषा में विश्व स्तरीय साहित्य भी रचा गया है। इस विशाल भाषा प्रदेश के समाचार पत्र, दूरदर्शन केंद्र, आकाशवाणी केंद्र, विद्यालयों आदि में नागरिक हिंदी का व्यवहार करते हैं, साहित्य रचते हैं, पत्र व्यवहार करते हैं तथा राजनीतिक मुद्दों पर अपने विचार व्यक्त करते हैं। परंपरा से आज तक इस प्रदेश की मानक भाषा हिंदी ही रही है। तो मानक भाषा कौन सी रही है? हिंदी। आगे देखते हैं, मानक हिंदी का क्षेत्रीय बोलियों से कोई विरोध नहीं रहा है। अर्थात जो मानक हिंदी है वह क्षेत्रीय बोलियों से विरोध प्रकट नहीं करती है, उल्टे ये बोलियां हिंदी के क्रमिक विकास में सहयोग ही करती आई हैं। इतने बड़े भाषा क्षेत्र में कभी-कभी विवाद उठना स्वाभाविक भी है। आज की मानक हिंदी का आधार खड़ी बोली है। यह अच्छा प्रश्न बनाया जा सकता है कि आज की जो मानक भाषा है उसका आधार क्या है? खड़ी बोली है, जिसको आज हमने अपनाया है, मानक हिंदी कहकर हमने जिसे अपनाया है, उसका जो आधार है वह खड़ी बोली है, जो पश्चिमी क्षेत्र की है। इस खड़ी बोली में हिंदी की अन्य बोलियों ने अपना योगदान करके उसके मानक रूप का निर्माण किया है। यहाँ एक प्रश्न यह बन जाता है कि मानक हिंदी का जो आधार है वह खड़ी बोली है। खड़ी बोली किस क्षेत्र की है? पश्चिमी क्षेत्र की। पश्चिमी क्षेत्र की और कौन-कौन सी बोलियां हैं खड़ी बोली के अलावा? खड़ी बोली को क्या कहा जाता है? कोरवी। खड़ी बोली के अलावा पश्चिमी क्षेत्र में आती हैं बृजभाषा, कन्नौजी, बुंदेली और हरियाणवी। ये तो आते हैं पश्चिमी क्षेत्र में। और पूर्वी हिंदी में आती हैं अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। और पहाड़ी में आती हैं पश्चिमी पहाड़ी, मध्य पहाड़ी और कुमाऊनी गढ़वाली। राजस्थानी में पश्चिमी राजस्थानी, पूर्वी राजस्थानी, उत्तरी राजस्थानी और दक्षिणी राजस्थानी। तो हम याद रखेंगे पश्चिमी राजस्थानी की अन्य बोलियां। आगे देखते हैं, साहित्य शब्दों के माध्यम से परिस्थिति विशेष के ऐसे चित्र खींचता है या ऐसे विचार प्रस्तुत करता है कि हृदय उद्वेलित होता है, मार्मिकता पैदा होती है। इस मार्मिकता के आधार और कारण बदलते रहते हैं। इस परिवर्तन का आधार हमारा इतिहास बोध है, जो परोक्ष तौर पर हमारे मूल्य और नैतिक मानदंड भी बदलता है। कहते हैं, संसार परिवर्तनशील है, इस परिवर्तनशीलता का प्रभाव हमारे भाव जगत पर भी पड़ता है। संसार की परिवर्तनशीलता के संदर्भ में साहित्य में परिवर्तन की खोज करना और उसकी व्याख्या करना साहित्य के इतिहास का कार्यक्षेत्र है। साहित्य के इतिहास का कार्यक्षेत्र क्या है? जो परिवर्तन हो रहा है उसकी खोज करना, उस संदर्भ में खोज करना साहित्य के इतिहास का कार्यक्षेत्र रहा है। इतिहास क्या है? इतिहास क्या है? हमारा वर्तमान निरंतर अतीत में समाता जा रहा है। हम वर्तमान को देखते हैं, अतीत को हम नहीं देख पाते, लेकिन मनुष्य स्वभावतः इतिहास में भी झांकने का निरंतर प्रयास करता रहा है। अतीत में जाते रहने की प्रक्रिया में वर्तमान अपने कुछ चिन्ह छोड़ जाता है, अर्थात अतीत में जब जाता है तो उस प्रक्रिया में ही वर्तमान को चिन्ह छोड़ जाता है। पुराने भवन, शिलालेख, ताम्रपत्र, सिक्के, भाषा, साहित्य, मिथक, किंवदंतियाँ आदि ऐसी ही चीज़ें हैं, इन्हें इतिहास का अवश्य अवशेष समझना चाहिए। इन्हीं अवशेषों के आधार पर इतिहासकार इतिहास का पुनर्निर्माण करते हैं। आज अशोक नहीं है किंतु उनके शिलालेख हैं, अकबर नहीं है किंतु आईने अकबरी है। इनसे जो जानकारियाँ मिलती हैं उन्हीं के आधार पर इतिहास की रचना होती है। ये अवशेष ही इतिहास लेखन की आधारभूत सामग्रियाँ हैं। साहित्य का इतिहास भी ऐसे ही पुनर्निर्मित किया जाता है। अब हम बात करते हैं साहित्य के इतिहास की। समस्त प्राचीन साहित्य जैसे चौरासी वैष्णव की वार्ता और दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता, कबीर, सूर, तुलसी, जायसी, मीरा, भारतेंदु हरिश्चंद्र आदि की रचनाएँ हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की आधारभूत सामग्री है। अर्थात ये प्राचीन स्रोत हैं इतिहास को जानने के। हिंदी भाषा साहित्य साहित्य के इतिहास की कुछ जानकारियों के बाद अब हम हिंदी साहित्य के इतिहास का परिचय प्राप्त करेंगे। अर्थात हिंदी साहित्य का इतिहास क्या है? सामान्यतः हिंदी साहित्य के इतिहास का प्रारंभ एक हज़ार ईस्वी के आसपास माना जाता है। हिंदी साहित्य का इतिहास का जो प्रारंभ है वह कब से माना जाता है? लगभग एक हज़ार ईस्वी के आसपास। राहुल सांकृत्यायन सरहपा को पुरानी हिंदी का कवि मानते हैं। राहुल सांकृत्यायन जी किसको मानते हैं सबसे प्राचीन कवि? तो सरहपा को मानते हैं। ये अच्छा प्रश्न है। इस दृष्टि से हिंदी साहित्य का इतिहास लगभग 200 शताब्दी पूर्व नौवीं शताब्दी से शुरू हो जाता है। किस दृष्टि से? जैसे राहुल सांकृत्यायन जी हमें बता रहे हैं, सरहपा की पुरानी हिंदी रचनाएं परिमाण में बहुत कम उपलब्ध हुई हैं, अर्थात रचनाएं हमें बहुत कम मिलती हैं, इसलिए हम एक हज़ार ईस्वी से ही हिंदी साहित्य का उद्भव मानना उचित समझते हैं। अर्थात निष्कर्ष क्या निकल रहा है कि एक हज़ार ईस्वी के आसपास हम हिंदी साहित्य का उद्भव मान लेना चाहिए। कहने की आवश्यकता नहीं है कि हिंदी साहित्य का प्रारंभ हिंदी भाषा में साहित्य रचना से शुरू हुआ होगा। इसलिए इतिहासकारों के सामने समस्या यह है कि वे हिंदी की अपभ्रंश पूर्व भाषा से किन विशेषताओं के आधार पर अलग पहचान स्थापित करें। भाषा प्रवाह नदी जल के समान होता है, उसे हम किसी एक बिंदु से सर्वथा भिन्न या नवीन नहीं घोषित कर सकते हैं। हमें देखना होगा कि अपभ्रंश किन भाषा प्रवृत्तियों के कारण हिंदी में रूपांतरित हुआ। अर्थात जो अपभ्रंश है वह हिंदी का रूप है, लेकिन वह किन विशेषताओं के कारण, किन प्रवृत्तियों के कारण हिंदी में रूपांतरित हुआ। विद्वानों के अनुसार ये प्रवृत्तियां तीन हैं। अर्थात अपभ्रंश से हिंदी में रूपांतरित जो रूप है उसके तीन कारण, तीन प्रवृत्तियां इतिहासकारों ने, विद्वानों ने बताई हैं। पहला, क्षतिपूरक दीर्घीकरण। दूसरा, परसर्गों के प्रयोग की अधिकता और तीसरा तीसरा तत्समीकरण। इन तीन कारणों की वजह से जो अपभ्रंश है वह हिंदी में रूपांतरित हुई। अर्थात अपभ्रंश का ही जो बदला हुआ रूप है वह हिंदी है। अपभ्रंश बिगड़ा हुआ रूप था और हिंदी जो है वह इसका परिष्कृत रूप है। अपभ्रंश में हाथ के लिए हत शब्द चलता है। अपभ्रंश में क्या चलता है? हत शब्द चलता है और हिंदी में हम क्या कहते हैं? हाथ कहते हैं। अर्थात हत बिगड़ा हुआ रूप है और परिष्कृत रूप हो गया हाथ, अर्थात तय हट गया और है में आकर जुड़कर यह हाथ बन गया। इस प्रकार से अपभ्रंश से हिंदी में शब्द परिवर्तित हुए हैं। यानी ध्वनियों में आधे तय की क्षति और ए को आ बनाकर उसकी क्षति पूर्ति की गई, अर्थात क्षतिपूर्ति दीर्घीकरण हुआ, अर्थात और फिर उसका पहले क्षति हुई और फिर उसकी पूर्ति हुई। काज का काम, सात, आठ जैसे शब्द इसी प्रवृत्ति से बने हैं। कौन सी प्रवृत्ति से? क्षति पूर्ति वाले से। संस्कृत प्राकृत में परसर्ग नहीं होते हैं। संस्कृत और प्राकृत जो भाषा है उनमें परसर्ग नहीं होते, होते भी होंगे तो वे नगण्य होते होंगे। वहाँ परसर्गों का काम विभक्तियों से चलाया जाता है, अर्थात परसर्ग की जगह संस्कृत और प्राकृत में किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है तो विभक्तियों का प्रयोग किया जाता है। जैसे रामः रामो रामः, अलग अलग विभक्तियाँ संस्कृत में चलती हैं। अपभ्रंश में कहीं कहीं परसर्ग मिलते हैं। अपभ्रंश में क्या होता है, कहीं कहीं परसर्ग मिलते हैं और हिंदी में परसर्गों का प्रयोग अधिक होने लगा। यह दूसरी प्रवृत्ति हमारे सामने आती है। संस्कृत और प्राकृत में परसर्ग नहीं पाए जाते हैं और अपभ्रंश जो बिगड़ा हुआ रूप है उसमें कुछ कुछ मिलते हैं और हिंदी में अत्यधिक रूप से इसका प्रयोग किया जाता है। यह दूसरी प्रवृत्ति है जिसके कारण हिंदी अपभ्रंश से अलग हुई। अर्थात अपभ्रंश और हिंदी को हम अलग कर रहे हैं कि कैसे हम अपभ्रंश से हिंदी को अलग करेंगे। कैसे? ऐसों में शशि के मुख से अही से निकसे, शशि के मुख से अही से निकसे, ये क्या है? के से, ये परसर्ग हैं जो हमारे यहाँ हिंदी में प्रयोग में आने लगे थे। चंद्रमा के मुख से मानो सर्प निकल रहे हों जैसी पंक्तियाँ आती हैं। पाली, प्राकृत और अपभ्रंश में तत्सम शब्द ढूँढने पर भी मुश्किल से मिलते हैं। अर्थात जो तत्सम शब्द है वो प्राकृत, पाली और अपभ्रंश में बहुत कम मात्रा में मिलते हैं, अर्थात नहीं के बराबर पाए जाते हैं। पाली में तो राजा भी लाजा होता है। पुरानी हिंदी में तत्सम शब्दों का पुनर्प्रचलन होता था। पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी का अनुमान है कि ऐसा अर्थबोध को स्पष्ट करने के लिए हुआ होगा। अर्थात तत्सम शब्दों का पुनर्प्रचलन होता था पुरानी हिंदी में। क्यों? क्योंकि अर्थ का जो बोध है वह समझने के लिए, स्पष्ट करने के लिए शायद ऐसा हुआ हो। अपभ्रंश में एक ही शब्द कभी-कभी अनेक अर्थों में प्रयुक्त होता था।
एक ही शब्द अनेक अर्थों में अपभ्रंश की यह विशेषता है। गच को गत दोनों के लिए ग, इससे अर्थबोध में गड़बड़ी होती है। कुछ लोगों का विचार है कि तत्सम शब्दों का प्रयोग पुनर्प्रचलन वैष्णव धर्म के प्रचार के कारण हुआ। पृथ्वीराज रासो में वर प्रमुदीय प्रथमाधिपति जैसी पंक्ति है। सारांश यह है कि अपभ्रंश में क्षतिपूरक दीर्घीकरण, परसर्गों के प्रयोग की अधिकता और तत्सम शब्दों के पुनर्प्रचलन की प्रवृत्तियाँ आ जाने का, आ जाने पर उसका विकास पुरानी हिंदी में हुआ। ये प्रवृत्तियाँ साहित्य में दसवीं शताब्दी के आसपास मिलने लगती हैं। कब मिलने लगती हैं ये सभी विशेषताएँ? विशेषताएँ दसवीं शताब्दी के आसपास। अतः हमारी हिंदी भाषा के इतिहास का प्रारंभ भी हम कब मानेंगे? एक हज़ार ईस्वी से मानेंगे। पंडित रामचंद्र शुक्ल ने प्रधान साहित्यिक प्रवृत्ति की विभिन्न कालखंडों के नामकरण का आधार माना था। इसी पद्धति पर उन्होंने आदिकाल को वीरगाथा काल, पूर्व मध्यकाल को भक्ति काल, उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल और आधुनिक काल को गद्यकाल कहा। किसने? रामचंद्र शुक्ल ने। कई बार ये साधारण से प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि पूर्व मध्यकाल को शुक्ल जी ने क्या नाम दिया? भक्ति काल और उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल। और यह प्रश्न तो कई बार पूछा जाता है कि गद्यकाल, आधुनिक काल को गद्यकाल नाम देने वाले कौन है? तो रामचंद्र शुक्ल। वीरगाथा काल और भक्ति को प्रधान प्रवृत्ति मानते हुए, वीरगाथा और भक्ति को प्रधान प्रधान प्रवृत्ति मानते समय उनके ध्यान में साहित्य का भाव पक्ष रहा होगा। एक बार दोबारा देखिए, वीर गाथा और भक्ति को प्रधान प्रवृत्ति मानते समय उनके ध्यान में साहित्य का भाव पक्ष रहा होगा, जबकि रीति गद्य रूपगत प्रवृत्तियाँ हैं। जहाँ तक आदिकाल का प्रश्न है, ग्रियर्सन ने इसे चारण काल, मिश्र बंधुओं ने इसे प्रारंभिक काल, ग्रियर्सन ने क्या कहा आदिकाल को चारण काल, मिश्र बंधुओं ने प्रारंभिक काल, राहुल सांकृत्यायन जी ने सिद्ध सामंत काल और हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने इसे आदिकाल नाम दिया। इस प्रकार हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन और नामकरण विभिन्न कालखंडों में कालावधियों द्वारा किया जाता है। आदिकाल को वीरगाथा काल नाम संवत एक हज़ार पचास से तेरह सौ पिचहत्तर, पूर्व मध्यकाल को भक्ति काल संवत तेरह सौ पिचहत्तर से सत्रह सौ तक, उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल संवत सत्रह सौ से उन्नीस सौ तक, आधुनिक काल को गद्य काल नाम दिया और उन्नीस सौ से अब तक यह प्रचलित। शुक्ल जी का काल विभाजन तो प्रायः सर्वमान्य है, किंतु परवर्ती इतिहासकारों ने आदिकाल और रीतिकाल के नामकरण और प्रधान प्रवृत्ति के विषय में शुक्ल जी से गंभीर मतभेद प्रकट किया है, जिसकी चर्चा हम यथावसर करेंगे। अर्थात अगले जब हम कालखंड पढ़ेंगे, जैसे भक्ति काल और रीति काल को, जब इसकी विस्तृत चर्चा हम वहाँ करेंगे। यद्यपि हिंदी साहित्य का इतिहास का प्रारंभ एक हज़ार ईस्वी के आसपास से माना जाता है, किंतु हिंदी साहित्य के इतिहास के प्रारंभिक काल को ठीक से समझने के लिए हमें कुछ पहले की साहित्यिक गतिविधियों का परिचय प्राप्त कर लेना चाहिए। पहले कहा जा चुका है कि इस काल में रचित अनेक अपभ्रंश रचनाओं नाथ सिद्धों की भाषा को पंडित गुलेरी ने पुरानी हिंदी कहा है। यह प्रश्न भी कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाता है। गुलेरी ने इसे क्या कहा? पुरानी हिंदी कहा। वस्तुतः पुरानी हिंदी से उनका तात्पर्य परिनिष्ठित अपभ्रंश से विकसित या अपभ्रंशोत्तर भाषा से है। यह भी आप नोट कर लेंगे। पुरानी हिंदी से गुलेरी का क्या तात्पर्य है? परिनिष्ठित अपभ्रंश से विकसित या अपभ्रंशोत्तर भाषा से लगाया है। यह प्रश्न बनाकर आपसे पूछा जा सकता है। सिद्धों, नाथों, जैन मुनियों के दोहे, पद्य, संदेश रासक, उक्ति व्यक्ति प्रकरण, राहुल वेल, प्राकृत पैंगलम के अनेक छंद, हेमचंद्र के छंद, हेमचंद्र के प्राकृत व्याकरण में संकलित अनेक दोहे पुरानी हिंदी के अंतर्गत हैं। पंडित शुक्ल ने अपने इतिहास में आदिकाल को अपभ्रंश काव्य और देशभाषा काव्य में विभाजित किया है और देशभाषा काव्य को वीर गाथा काव्य कहा है। इस वीर गाथा काव्य को पुरानी हिंदी के अंतर्गत मानना चाहिए। पुरानी हिंदी में अपभ्रंश और हिंदी की भाषाई व साहित्यिक प्रवृत्तियाँ घुली मिली हैं, इसलिए आदिकाल को अपभ्रंश और हिंदी का संधिकाल भी कहा जाता है। यह बहुत अच्छा प्रश्न बनाया जा सकता है कि अपभ्रंश और हिंदी का संधिकाल किसे कहा जाता है, तो आदिकाल को कहा जाता है अपभ्रंश और हिंदी का संधिकाल। हिंदी भाषा और साहित्य का स्वरूप वस्तुतः भक्ति काल में सामने आता है। हिंदी भाषा और साहित्य का स्वरूप कब सामने आता है? तो भक्ति काल में सामने आता है। यह भी प्रश्न बनाया जा सकता है। अब हम आदिकाल तथा उत्तरवर्ती कालखंडों के इतिहास का क्रमवार परिचय प्राप्त करेंगे। तो आज हमने इसकी भूमिका देखी है, इसका प्रारंभ देखा है। कल से हम विधिवत रूप से आदिकाल का प्रारंभ करेंगे और आदिकाल का अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।